यदि लोग परंपरागत पार्टियों से, परंपरागत जनाधारों से, परंपरागत जातीय समीकरणों से थोड़ा सा ऊपर उठ जाए तो बिहार में बड़ा बदलाव आ सकता है।
आ सकता है।
ये आपने बहुत सही बात कही कि मुसलमान तब तक आपको किसी भी पार्टी को, चाहे वो जदयू हो, प्रशांत किशोर हो, राजद हो या कांग्रेस हो, उस पार्टी को या उस किसी क्षेत्र विशेष की कैंडिडेट को वो तभी वोट देंगे जब उनको लगेगा कि वो हिंदू पार्टी को हराएंगे। भाजपा का जो कैडर है उनके लिए आप कैडर कह सकते हैं, वो इधर उधर नहीं जाएगा, चाहे वो दस परसेंट हो, वो अपना अपनी पार्टी को देगा। जो जिनको आप कह रहे हैं लालू का वोटर, उनके लिए कास्ट ही कैडर है, तो वो भी इधर उधर नहीं जाएगा। तो प्रशांत किशोर की सारी संभावना इस बात पर निर्भर है कि वो कैडर और कास्ट के परे जो मतदाता है उनमें से कितना प्रतिशत अपनी तरफ करते हैं।
नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Live Bihar. Live Bihar के एक खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हर रोज़ हमारे स्टूडियो में एक खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए एक वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ रहते हैं। तो आज हमारे साथ हैं जाने माने वरिष्ठ पत्रकार कुमार दिनेश। कुमार दिनेश जी से हम लोग बातचीत कर रहे हैं कि बिहार की राजनीति में एक नई धमक के साथ प्रशांत किशोर ने अपनी पहचान बनाई है और वो तेज़ी से बिहार की राजनीति में अपनी जगह बनाते हुए आगे बढ़ते दिख रहे हैं। तो प्रशांत किशोर किन कारणों से इस समय चर्चा में हैं और उनको लेकर राजनीतिक दलों में बेचैनी क्यों है? क्योंकि हम आपको ये बताते चलें कि राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष ने एक चिट्ठी लिखकर अपने कार्यकर्ताओं को ये कहा है कि जन सुराज के कार्यक्रमों में न तो वो शामिल हों और न उस कार्यक्रम में वो कहीं जाएं या उस पार्टी की सदस्यता लें। आखिर इस बेचैनी के पीछे क्या है? दूसरी पार्टियां भी क्या इतनी ही बेचैन हैं? क्या सचमुच प्रशांत किशोर बिहार की राजनीति में कोई नई पहचान बनाने वाले हैं, कोई नया करामात करने वाले हैं? इन सब पर चर्चा करने के लिए हम बातचीत कर रहे हैं कुमार दिनेश जी से। तो सबसे पहले तो आपका बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। आ, हम मेरा मेरा पहला सवाल यही है कि क्या प्रशांत किशोर बिहार की राजनीति में एक नई नया विकल्प बनकर सामने आ रहे हैं?
मैं <clears throat> आपके दर्शकों को धन्यवाद, और मैं अपनी बात शुरू करूंगा। उसके पहले मैं आपको अपनी बात शुरू करने के लिए बल्कि दुष्यंत कुमार के एक शेर को कोट करना चाहूँगा। अब तो इस तालाब का पानी बदल दो, अब तो इस तालाब का पानी बदल दो, ये कंवल के फूल मुरझाने लगे। और ये आशा क्या है इसका कि जो ये राजनीति का तालाब है ये बहुत गंदला हो गया है, विकल्प की बात हो रही है। आप तीस साल से एक तरह के लोग राज कर रहे हैं, पार्टी का ब्रांड नेम अलग है, नाम अलग अलग हो सकता है, लेकिन उनका चरित्र एक जैसा है। और एक लगभग अठारह साल से बीस साल से एक तरह के लोग, कभी आप अपने दोस्त और मित्र बदल बदल करके सत्ता में हैं। और तो ये जो एक एक जड़ता है, कहते हैं ना कि पानी को बदलते रहना चाहिए, पानी में जल में प्रवाह नहीं हो तो पानी सड़ जाता है। तो इसी सत्ता परिवर्तन की बात को दुष्यंत कह रहे हैं कि अब तो इस तालाब का पानी बदल दो, ये कंवल के फूल मुरझाने लगे हैं। तो ये इस समय बिहार की आकांक्षा है कि अब लोग राजद, जदयू, भाजपा ये सब करते करते लगता है कि ऊब गए कि सब एक जैसे हैं और सबसे निराशा हो रही। तो स, स, जो प्रशांत किशोर ने जो एक अपने अपना संगठन बनाया और जन सुराज, अभी उसको मोर्चा या क्या कह रहे हैं, बिहार के कुछ कई जिलों में पदयात्राएं की, तो वो एक उम्मीद जगा रहे हैं कि शायद बिहार की राजनीति को एक विकल्प मिल जाए।
जन सुराज। अच्छा, इसके पीछे एक आधार भी है कि अभी हाल के चुनाव में आपने देखा पूर्णिया में निर्दलीय उम्मीदवार सामने आया, किसी भी पार्टी के लोगों ने लोगों ने पार्टी के प्रत्याशियों को वोट नहीं दिया। और रुपौली चुनाव में तो और हो गया कि माने एक निर्दलीय उम्मीदवार जो एकदम से सामने आया और जीत कर गया। तो इसका माने कि लोग विकल्प खोज रहे हैं और पार्टियों से वो नाराज हैं।
जी, आपने मेरी बात की पुष्टि ही की कि लोग विकल्प खोज रहे हैं और रुपौली के चुनाव में एक निर्दलीय प्रत्याशी की विजय और विशेष करके सत्तारूढ़ दल की हार और मुख्य विपक्षी दल जो है वो भी इतना ताकतवर, सबसे बड़ी पार्टी जो है मुख्य विपक्षी दल, वो केवल प्रतीकात्मक विपक्ष नहीं है, वो एक सबल पार्टी है। वो उन्यासी एम एल ए जिसकी पार्टी के हों, वो विपक्षी, एक मजबूत विपक्षी दल का प्रत्याशी और सत्तारूढ़ दल का प्रत्याशी, एन डी ए का प्रत्याशी, उसको लोग रिजेक्ट करते हैं और एक निर्दलीय को चुनते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा संकेत है, आपने बहुत सही बात कही है। और ये आ, बिहार की के लिए एक शुभ संकेत भी है कि यदि लोग परंपरागत पार्टियों से, परंपरागत जनाधारों से, परंपरागत जातीय समीकरणों से थोड़ा सा ऊपर उठ जाए तो बिहार में बड़ा बदलाव आ सकता है।
आ सकता है। अच्छा, लोग पार्टियों से उबे हुए हैं। माने कांग्रेस ने हालांकि पिछले लोकसभा चुनाव में एक प्रत्याशी वो जिता पाए थे, इस बार वो तीन जीता पाए। और भाकपा माले ने अच्छा किया, माने भाकपा माले के प्रत्याशी जीत कर गए। तो एक तो जो चाचा भतीजे की और इसकी जो पार्टी है, जो कभी वो आ जाते हैं कभी वो आ जाते हैं, इससे लोग ऊब चुके हैं आपको लगता है?
नहीं, बिल्कुल ऊब चुके हैं लोग कि आपने जैसे सत्तारूढ़ दल और विपक्ष, तो दोनों के चरित्र में, नीतियों में, सिद्धांतों में अंतर होना चाहिए घोषणा पत्र में, या घोषणा पत्र में अंतर हो और वो चरित्र में भी दिखाई पड़े। अब ये हो रहा है कि भाई घोषणा पत्र तो सभी दलों के अलग अलग हैं, लेकिन चरित्र सबका वही है।
एक ही है।
और इसीलिए पिछले अट्ठारह साल, और जिस समय हम लोग बात कर रहे हैं, संयोग से इस समय एक महीने, इस आज की तारीख से एक महीना पहले अट्ठारह जून से अट्ठारह जून से बिहार में पुलों के गिरने का जो सिलसिला शुरू हुआ है, जिसको ये कह रहे थे कि हम विश्वास के पुल बनाते हैं, तो विश्वास के पुल पिछले एक महीने में आज एक आज का आंकड़ा है कि चौदह चौदह पुल गिर गए।
ढह गए।
तो यह संयोग है? पूरी व्यवस्था चौपट हो चुकी है, भ्रष्टाचार का घुन लग चुका है। और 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 पार्टियों के स्ट्रक्चर में लोग जातीय समीकरण, जैसे आपने कहा कि फलानी जगह वो जीत गए, वहाँ वो जीत गए, तो ये तो जातीय समीकरण, किसी को आप हराना चाहते हैं, किसी जाति को बिठाना चाहते हैं, और वो तो जिसको कहते हैं
लेकिन बिहार की राजनीति में बिना जातियों के समीकरण बैठाए किसी पार्टी को खुलकर सामने आना थोड़ा मुश्किल लगता है। तो क्या प्रशांत किशोर की जाति नहीं देखी जाएगी?
जी बिल्कुल देखी जाएगी। लेकिन जब आपने कहा कि मुश्किल लगता है, और बिहार वही है, और इसी बिहार में उन्नीस सौ सत्तर में बिना जाति देखे बड़ा परिवर्तन हुआ। जयप्रकाश नारायण ने जिसको जनता पार्टी का टिकट दिलवा दिया, लोगों ने उसको भरोसा किया, जीत गया, जाति से ऊपर उठे। अभी असंभव लग रहा है, लेकिन जनता खुद विकल्प चुन लेती है। फिर जनता पार्टी के समय कोई सोच सकता था कि इंदिरा गांधी की और कांग्रेस की पार्टी हार जाएगी, सत्ता से बाहर हो जाएंगे, ये कोई सोच सकता था? ये नहीं समझ, लेकिन हुआ ऐसा, लोग जाति से उठ, ऊपर उठे। फिर सतहत्तर के बाद उन्यासी में लोगों का जनता पार्टी से जो मोहभंग होता है, तो उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में पूरा साफ हो जाता है, लोग जातियों से ऊपर उठे।
हम्म साफ हो।
तो ऐसा नहीं है, मैं इसमें सकारात्मक सोचता हूँ, मैं थोड़ी उम्मीद रखता हूँ कि भारत बिहार की जनता ठीक है जातीय जकड़न में है, और ऐसा केवल बिहार में नहीं है, अन्य राज्यों में भी है। बिहार में थोड़ा ज़्यादा, चूँकि हम लोग यहाँ हैं तो यहाँ की चीज़ें ज़्यादा दिख रही हैं, लेकिन अन्य राज्यों में भी है। और उसमें से बिहार अगर निकलता है तो ये एक बड़ी बात होगी। और इस पर इसी बात पर निर्भर है कि प्रशांत किशोर जो पार्टी या मुहिम चला रहे हैं, उसमें लोग विकल्प देखें, जाति से ऊपर उठें और समीकरणों की राजनीति को एक विराम लगाएं और एक बेटर पॉलिटिकल अल्टरनेटिव दें।
लेकिन एक चर्चा ये छिड़ रही है कि प्रशांत किशोर आखिर कोई समीकरण तो बनाएंगे, वो एक रणनीतिकार रहे हैं, उन्होंने nitishkumar को चुनाव जिताया है, पश्चिम बंगाल में भी उन्होंने किया, फिर नरेंद्र मोदी को भी एक समय उन्होंने जिताया था, तो एक रणनीतिकार हैं।
तभी
तो उनकी नज़र, उनका यह है कि एम वाई समीकरण को तोड़ दें। ऐसी चर्चा है कि मुस्लिम संगठनों से उनकी बहुत बातचीत हुई है और मुसलमान मतदाताओं को एकत्रित करने में वो लगे हैं, और ब्राह्मण मतदाता और ब्राह्मण और भूमिहार जो अगड़ी जाति में है वो उनके पक्ष में खड़े हो जाएंगे, तो एक नया समीकरण वो बना पाएंगे, आपको लगता है?
नहीं, मुझे लगता है कि अगर इसी तरह से समीकरण बना के ही राजनीति करनी है या चलनी है या सरकार बनानी है या जीतना है, तो जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा। फिर आप फिर वही समीकरण करने लगोगे तो मुझे लगता है कि आप विकल्प नहीं दे पाएंगे। You will be one another party.
लेकिन रा, राजद की बेचैनी फिर क्यों है? वो उनको लग रहा है कि ये हमारे मुसलमान मतदाताओं को तोड़ देंगे।
और राजद की बेचैनी है, ये उनका आकलन है कि हमारे ये मुसलमान मतदाता, मतलब मुसलमान मतदाताओं को लेकर नहीं है दरअसल, और होनी भी नहीं चाहिए। अगर आप भारतीय राजनीति में मुसलमानों के वोट का ट्रेंड देखेंगे तो राजद की बेचैनी मुसलमानों को लेकर नहीं है, उनकी बेचैनी जो उनके एम वाई समीकरण के बाहर के लोग हैं, जो जो बिहार के वोटर का सत्तर प्रतिशत है गैर यादव गैर मुस्लिम, गैर यादव गैर मुस्लिम, जिस पर बीजेपी की रणनीतिकारों ने भी काम किया और शायद वो कर भी रहे हैं, और उनको भरोसा नहीं है कि मुसलमान और यादव राजद को छोड़कर कहीं जाएंगे, ऐसा भाजपा को भरोसा नहीं है, प्रशांत किशोर को भी नहीं है और होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अब तक का ट्रेंड यही है कि आप कितना भी वो कर लें, वो उनको लगता है कि राजद ही उनकी पार्टी।
हम्म अच्छा।
जैसे भारतीय जनता पार्टी चाहे जिसको जिस भी यादव को वोट दे दे, यादव उनको अपना नेता नहीं मानता है। भारतीय जनता पार्टी किसी शाहनवाज को, किसी मुसलमान को वोट कैंडिडेट खड़ा कर दे, मुसलमान उसको वोट नहीं देगा। क्यों?
लेकिन मुसलमानों में भी तो यही बात है कि वो उन्हीं को वोट करते हैं जो भाजपा को हरा सकें, तो उनको क्या लगता है कि प्रशांत किशोर भाजपा को हरा सकते हैं?
ये आपने बहुत सही बात कही कि मुसलमान तब तक आपको किसी भी पार्टी को, चाहे वो जदयू हो, प्रशांत किशोर हो, राजद हो या कांग्रेस हो, उस पार्टी को या उस किसी क्षेत्र विशेष की कैंडिडेट को वो तभी वोट देंगे जब उनको लगेगा कि वो हिंदू पार्टी को हराएंगे। वो हम लोग भले सिद्धांत में धर्मनिरपेक्ष राजनीति करते हैं और कहते हैं, लेकिन व्यावहारिक जो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स है, कम से कम मुस्लिम मतदाता धर्मनिरपेक्ष नहीं रह गए, वो धर्म सापेक्ष राजनीति करते हैं और उनको लगता है कि हमारे धर्म के, हमारे जमात के लोगों को जो बेटर फैसिलिटीज़ देगी या बल्कि हाँ उनको उनके अनुकूल होगी, वो सरकार वो बनाएंगे और वो जो भाजपा को हरा सके। उनको बहुत सड़क, बिजली, पानी, रोजगार इस सबसे कोई मतलब नहीं है, उनको सिर्फ इसलिए वोट देना है कि जो भाजपा को।
उससे जरूरत नहीं है,
तो प्रशांत किशोर की एबिलिटी तभी होगी कि क्या वो भाजपा को हराने का विश्वास उसमें जगा सकते हैं।
जगा सकते हैं, सही बात।
तो नहीं, तो हम मुझे नहीं लगता कि आज की तारीख में मुस्लिम मतदाताओं को ये विश्वास प्रशांत किशोर जगा पाएंगे कि वो भाजपा को वो हरा सकते हैं।
लेकिन क्षेत्रीय पार्टियों की बेचैनी का एक और कारण हो सकता है, क्योंकि क्षेत्रीय पार्टियों का जो वोटर है, आखिर कोई नया विकल्प खड़ा होके आएगा, अगर प्रशांत किशोर ही आते हैं तो वो वोट तो काटेगा क्षेत्रीय पार्टियों का ही, क्योंकि कांग्रेस के अपने जो भी हैं थोड़े बहुत वो हैं पहले से, उसके कैडर हैं, उसके भी भाकपा माले के भी कैडर वोटर हैं, भाजपा के भी कैडर हैं जो उनको देते रहे हैं। वोट कटेगा क्षेत्रीय पार्टियों का, जदयू का कटेगा और राजद का कटेगा। आपको लगता है इस कारण से क्षेत्रीय पार्टियों में बेचैनी है?
नहीं, मैं मैंने आपकी शब्दावली के मैं थोड़ा सा मैं अंतर करना चाहूँगा कि आपने क्षेत्रीय पार्टी कहा और कैडर वोट, दो इस्तेमाल आपने शब्द किया, तो मुझे लगता है कि यहाँ क्षेत्रीय और राष्ट्रीय का मामला नहीं है। मामला ये है कि और और कैडर और कास्ट भी जो आप कह रहे हैं, तो भाजपा का जो कैडर है उनके लिए आप कैडर कह सकते हैं, वो इधर उधर नहीं जाएगा, चाहे वो दस परसेंट हो, वो अपना अपनी पार्टी को देगा। जो जिनको आप कह रहे हैं लालू का वोटर, उनके लिए कास्ट ही कैडर है, तो वो भी इधर उधर नहीं जाएगा। तो प्रशांत किशोर की सारी संभावना इस बात पर निर्भर है कि वो कैडर और कास्ट के परे जो मतदाता है उनमें से कितना प्रतिशत अपनी तरफ करते हैं, इसी पर उनकी संभावना है। अगर आपने पार्टी का नाम सुराज रखा है तो आप उसी पर जोर दीजिए ना कि हमको आप इसलिए वोट दीजिए अगर आप गुड गवर्नेंस चाहते हैं। अब इस समीकरणों में आ गए तो अब इसी समीकरण, तो फिर आप पार्टी विथ डिफरेंस तो है नहीं, वही जोड़ तोड़ करेंगे, माई उनका मुसलमान का वोट ले लेंगे ज़्यादा। अच्छा, आपने एक, मुझे लगता है कि हाल के दिनों में ये पार्टी बनने से पहले एक बड़ी घोषणा जो उन्होंने की कि हम पचहत्तर मुसलमानों को वोट देंगे, उनके हिसाब से बहुत समझदारी की बात होगी, लेकिन मुझे तो नहीं लगता है, ये तो सेल्फ गोल जैसा है। तो फिर आप वो अन्य पार्टियों की तरह हो गए, मुसलमान क्यों वोट देगा, और फिर आपने क्यों कह दिया कि हम पचहत्तर मुसलमान को वोट देंगे, पचहत्तर योग्य लोगों को देंगे, पचहत्तर काबिल लोगों को देंगे जो उस समाज से आते हैं। आप ये भी कह सकते थे कि हम हर समाज के जो सक्षम लोग हैं, अच्छे लोग हैं, वो मेरा साथ दें और हम अच्छे लोगों की सरकार बनाएं। ये
एक आखिरी सवाल मेरा यह है कि पार्टी कार्यकर्ता जो बरसों बरसों तक काम करते रहते हैं और उनको कोई जगह नहीं मिलती है और कोई ऊपर से आता है और नेता बन जाता है। लालू प्रसाद यादव की पार्टी में उनके बेटे आ गए, हालांकि नीतीश कुमार की पार्टी में उनके बेटे नहीं आए, पर आई ए एस ऑफिसर्स कोई ना कोई आ जाते हैं जो उनके ऊपर से आ जाते हैं। इसी तरह से भारतीय जनता पार्टी में भी ये परिपाटी चल पड़ी है। तो क्या राजनीतिक कार्यकर्ताओं में भी एक बेचैनी है कि उनको कोई ऐसी पार्टी चाहिए जहां उनको तरजीह मिल सके?
हाँ बिल्कुल, सभी दलों में बेचैनी है। जैसे आपने ये अच्छा सवाल है कि भाई केवल जनता में ही बेचैनी नहीं है कि अच्छा शासन नहीं मिल रहा है, स्कूल में पढ़ाई नहीं हो रही है, दवाई इस अस्पताल में दवाई नहीं मिल रही है, पुल गिर रहे हैं, कानून व्यवस्था की स्थिति खराब है, ये सारी निराशाएं हैं। तो उसी तरह राजनीतिक दलों में भी निराशा है कि भाई जो बहुत दिनों से काम कर रहे हैं उनको मौका नहीं मिल रहा है, आप बाहर से ले आ रहे हो भारतीय जनता। अच्छा, जो आपने बताया कि लेकिन ये जो बीमारी है वो अलग अलग है।
हम्म हम्म हम्म
राजद में परिवार का चला आता है, नीतीश जी के यहाँ परिवार नहीं है तो तो जातीय चल जातीय तो आ ही जाता है, तो कम से कम this is broader broader than Lalu Prasad.
जाती है। हाँ हाँ
Lalu ji तो परिवार से बाहर नहीं निकल रहे हैं, कम से कम nitishkumar परिवार से बाहर जमात में आए हैं। जनता ये बीजेपी में आई है तो बीजेपी में भी एक बहुत बड़ी बेचैनी है सम्राट चौधरी के आने के बाद से, क्योंकि उनको लग रहा है कि जो हमारी विचारधारा के लोग थे, भले आप उनको पद दे रहे थे नहीं दे रहे, लेकिन सीधे सीधे लीडरशिप सौंप दिया।
हाँ हाँ, सौंप दिया।
तो भाजपा के कैडर में भी निराशा है, क्षोभ है और असंतोष है, लेकिन वो बोल नहीं पा रहे हैं। यानी जो तीन प्रमुख पार्टियां हैं तीनों में अलग अलग कारणों से क्षोभ है, जनता का जो बड़ा वर्ग है उसमें भी क्षोभ। तो ये सारी इन सारी निराशाओं को इन सारी निराशाओं को विफलताओं को प्रशांत किशोर कैसे एड्रेस करते हैं और कैसे उनके लिए उम्मीद बनते हैं, ये उनके कौशल पर निर्भर है।
तो चलिए, ये थे कुमार दिनेश जो बता रहे थे कि प्रशांत किशोर अपनी नीतियों पर अगर ठीक से चलेंगे तो वो कोई करामात तो ज़रूर कर पाएंगे, क्योंकि बिहार की जनता में एक बेचैनी, एक तड़प है, वो बदलाव चाहती है। और जिस तरह से सत्ताधारी दलों ने अदल बदल कर जो जो लोग इस देश, इस राज्य पर शासन करते रहे, उनकी नीतियों से और उनकी कार्य योजनाओं से लोग ऊब चुके हैं, कोई नया बदलाव वो चाहते हैं। तो ये बदलाव कैसे होगा? क्या प्रशांत किशोर इसे कर पाएंगे? क्या प्रशांत किशोर में संभावनाएँ दिख रही हैं? अगर वो दिख रही हैं तो किस तरह की दिख रही हैं? इन सब पर चर्चा के लिए हमारे साथ कुमार दिनेश जी थे, उन्होंने अपनी बात रखी है। हमारी ये बातचीत आपको कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइए, अपने कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिखिए और हमें ये जानकारी दीजिए कि हमारी बातचीत आपको कैसी लगी। और इस तरह की बातचीत के लिए रोज़ जुड़िए हमसे, जुड़े रहिए Live Bihar के साथ, देखते रहिए Live Bihar. नमस्कार।
अभी यहीं पर चेक कर लीजिए कि आ गया कि नहीं, फोन करेंगे तो।
हाँ, अभी वही कर लेते हैं जी।